Sleeping Barber Problem देखते हैं भाई। इस प्रॉब्लम को पहले प्रॉब्लम समझते हैं, प्रॉब्लम क्या है। There is one barber, one barber chair और एन वेटिंग चेयर। मतलब एक बार्बर है जो बाल काटेगा, एक बार्बर चेयर है जिसपे वो बैठेगा और एन वेटिंग चेयर है जिसपे कस्टमर आएँगे वो बैठेंगे। दूसरा सिनेरियो है if there is no customer barber sleeps in his own chair. अगर कोई कस्टमर नहीं है तो बार्बर सो रहा है अपनी चेयर पे। व्हेन कस्टमर कम्स, जब कोई कस्टमर आता है वो बार्बर को जगाता है, to wake up the barber. When many customer come they sit on waiting chairs if empty. अगर कस्टमर और आते हैं तो वो चेयर पे बैठते हैं अगर वो खाली है, और अगर कोई चेयर खाली नहीं है तो वो छोड़ के चले जाते हैं। तो ये चार सिनेरियो हैं, एक बार्बर, एक barber chair and waiting chair. कोई कस्टमर नहीं है तो बार्बर सो रहा है, अगर कोई कस्टमर आता है तो वो बार्बर को पहले जगाता है, ठीक। और अगर बहुत सारे कस्टमर आते हैं तो जो खाली वेटिंग चेयर पड़ी है उन पे वो बैठ जाते हैं अगर वो खाली है, और अगर खाली नहीं है तो छोड़ के चले जाते हैं। देखो बेसिकली इन प्रॉब्लम का हम यूज क्यों करते हैं, ये बेसिकली प्रॉब्लम जो है ये क्लासिकल प्रॉब्लम है प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन की, जिसमें हम आपको बहुत से सिनेरियो क्रिएट करके ग्रेजुएट लेवल पे ये सिखाते हैं कि प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के क्या-क्या सिनेरियो हो सकते हैं, क्या-क्या कंडीशंस आ सकती हैं, तो उनको हम लोग कैसे कैसे मैनेज करेंगे, ठीक। तो इन प्रॉब्लम्स के थ्रू हम लोग यही देखते हैं, जैसे कि आपने पढ़ा होगा डाइनिंग फिलोसफर प्रॉब्लम, इससे पहले प्रोड्यूसर कंज्यूमर प्रॉब्लम, तो सभी के सिनेरियो अलग-अलग होते हैं। तो हर सिनेरियो में हम लोग सिंक्रोनाइजेशन प्रोसेस का कैसे बिठाते हैं वो हम लोग इन सब में सीखते हैं। अब देखो Sleeping Barber Problem में हम लोग करते क्या है, मतलब इस, इसमें क्या सिनेरियो आता है। इसमें बेसिकली होता क्या है, जब कस्टमर आया, कोई भी कस्टमर आया तो उसके बाल काटेगा कौन, बार्बर, ठीक। तो अगर हमसे पूछा जाए कि कितने कस्टमर हैं वेटिंग में, तो होगा क्या, कस्टमर आने पे एक बार्बर प्रोसेस है तो वो भी काउंट करेगी। अगर मैं ऐसे लिखूं वेटिंग कस्टमर कितने हैं, एक वेरिएबल ले लूं मैं वेटिंग, तो उस वेटिंग को बार्बर भी अपडेट करेगा। भाई बार्बर क्या करेगा, जब कोई कस्टमर आएगा तो वेट टोटल कस्टमर से वेटिंग से एक कम करेगा, कौन, बार्बर, है ना। और जब कोई कस्टमर आएगा नया तो वो क्या करेगा, वेटिंग वेरिएबल को एक प्लस करेगा।
बात समझ में आ रही है भाई? वेटिंग सपोज करो स्टार्टिंग में जीरो है, अब एक कस्टमर आया तो वेटिंग वन हो गया, दूसरा आया कस्टमर टू हो गया। बार्बर ने क्या किया, एक कस्टमर को बिठा लिया बाल काटने के लिए, तो अब क्या रह जाएगा, वेटिंग एक कम हो जाएगी। तो वेटिंग एक ऐसा वेरिएबल है जिसको कस्टमर प्रोसेस और बार्बर प्रोसेस दोनों ही यूज कर रहे हैं। अगर दोनों एक ही टाइम पे यूज कर लेंगे तो हम एग्जैक्ट नहीं बता पाएंगे, करेक्ट वैल्यू नहीं बता पाएंगे कि वेटिंग कस्टमर कितने हैं। तो हमें क्या करना है, इस वेटिंग को ही मैनेज करना है कि अगर कस्टमर यूज कर रहा हो तो बार्बर यूज ना करे, और बार्बर अगर यूज कर रहा हो तो कस्टमर यूज ना करे, है ना। इसलिए हम इस प्रॉब्लम का यूज अब इसमें Semaphore का करेंगे। काउंट वेटिंग जो हमने लिखा हुआ है, इस वेटिंग वैल्यू का करेक्ट आइडेंटिफाई करना। अब देखिए करते कैसे हैं। इसमें हम लोग चार वेरिएबल का यूज करेंगे, थ्री फोर। एक Semaphore कस्टमर, ठीक, ये क्या कर रहा है, काउंट्स वेटिंग कस्टमर की वेटिंग कस्टमर कितने हैं, ठीक। वेटिंग कस्टमर को काउंट करने के लिए हमने एक Semaphore यूज किया है, that is customer. इसमें क्या है, एक्सक्लूडिंग बार्बर चेयर कस्टमर, जो बार्बर चेयर कस्टमर है, बार्बर चेयर है उसको छोड़ के, मतलब बार्बर चेयर कस्टमर का मतलब एक चेयर ऐसी होगी जिसपे बार्बर बाल काट रहा होगा, तो उसको छोड़ के उसको काउंट नहीं करेंगे। तो कस-, वेटिंग कस्टमर, कितने कस्टमर वेटिंग में, उसके लिए हमने एक Semaphore वेरिएबल यूज किया कस्टमर, बार्बर चेयर कस्टमर को छोड़ के, मतलब बार्बर जिस पे, जिस कस्टमर पे बाल काट रहा है उसको छोड़ के। Semaphore बार्बर, एक वेरिएबल लिया है बार्बर, जिस Semaphore वेरिएबल है बार्बर, जिसकी वैल्यू है जीरो अगर बार्बर आइडल है, वन है तो बार्बर एक्टिव, जीरो मतलब बार्बर सो रहा है अभी आइडल है, one means barber is active. एक Semaphore वेरिएबल लिया है म्यूटेक्स, किसके लिए, म्यूचुअल एक्सक्लूजन के लिए। एक वेरिएबल और लिया है मैंने वेटिंग, ये किसके लिए, also counts number of waiting customers. अब देखिए वेटिंग कस्टमर के दो वेरिएबल हो गए, वेटिंग कस्टमर एक इस Semaphore कस्टमर पे भी हमने लगा रखा है और यहां भी लगा रखा है, तो दो की क्यों जरूरत पड़ी भाई? देखिए, no way to read the current value of semaphore customer. होता क्या है, जब सपोज करो वेटिंग जीरो थी, एक कस्टमर आया तो आपने इसकी वैल्यू कर दी वन, दूसरा कस्टमर आया तो इसकी वैल्यू कर दी टू, तीसरा कस्टमर आया तो इसकी वैल्यू कर दी थ्री। तो आप कर क्या रहे हैं, पुरानी वैल्यू में ही तो अपडेशन कर रहे हैं। तो Semaphore कभी भी पुरानी वैल्यू को रीड नहीं करता है। Semaphore में क्या होता है, या तो वैल्यू एक इंक्रीज होती है या वैल्यू एक डिक्रीज होती है, यही दो ऑपरेशन होते हैं, वेट और सिग्नल। वेट में क्या होता है, एक वैल्यू डिक्रीज और सिग्नल में एक वैल्यू इंक्रीज। प्रीवियस वैल्यू को हम होल्ड नहीं कर सकते किसमें, Semaphore वेरिएबल में। इसीलिए हमने पुरानी वैल्यू को अपडेट करने के लिए एक नया वेरिएबल लिया है, क्या, वेटिंग। जब कोई नया कस्टमर आएगा तो इस वेटिंग वेरिएबल में हम लोग नंबर ऑफ वेटिंग कस्टमर्स को इंक्रीज करेंगे।
बात समझ में आ गई? तो Semaphore वेरिएबल हो गए तीन, कस्टमर, बार्बर और म्यूटेक्स। कस्टमर क्या करेगा? वेटिंग कस्टमर के लिए को काउंट करेगा। बार्बर जीरो और वन, बार्बर एक्टिव होगा या आइडल होगा। म्यूटेक्स म्यूचुअल एक्सक्लूजन के लिए, और एक ये वेटिंग वेरिएबल इंटीजर लिया है जो कि पुरानी वैल्यू में वेटिंग को इंक्रीज या डिक्रीज करता रहेगा कि कितने हमारे कस्टमर्स नए आते जा रहे हैं या कम होते जा रहे हैं। ठीक, आप देखिए अब इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे। ये देखिए, ये एल्गो लिखा है मैंने कस्टमर के लिए और बार्बर के लिए। जो मैंने चार वेरिएबल्स ऊपर लिए थे ना, Semaphore, कस्टमर, बार्बर, म्यूटेक्स और वेटिंग, इनकी इनिशियल वैल्यू क्या रखेंगे ये देख लीजिए। चेयर्स एन रहेंगी। Semaphore कस्टमर वेरिएबल की वैल्यू जीरो है, ये किस लिए यूज कर रहे हैं? Number of customers in waiting room. Semaphore barber की वैल्यू इनिशियल जीरो रखेंगे, बार्बर इज आइडल मतलब स्लीपिंग है। Semaphore mutex equal to one, ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन के लिए यूज हो रहा है, अभी बताएंगे कैसे। और waiting, number of waiting customers अभी जीरो है। ये चार वैल्यू इनिशियलाइज कर दी मैंने। अब ऑपरेशन कैसे परफॉर्म होगा देखिए, एल्गो वन बाई वन। देखिए ये कस्टमर है और ये बार्बर है। कौन सा ऑपरेशन है जिसके लिए हम, जिसको हमें मैनेज करना है? ये वेटिंग। ये देखिए यहां भी यूज हो रहा है। बार्बर क्या करेगा, जब किसी को बाल काटने के लिए बिठाएगा तो वेटिंग की वैल्यू एक कम हो जाएगी, और जब कोई नया कस्टमर आएगा तो वेटिंग की वैल्यू एक बढ़ जाएगी। तो इस वेटिंग वेरिएबल को दोनों जगह यूज हो रहा है, बार्बर में भी यूज हो रहा है और कस्टमर में भी यूज हो रहा है, इसलिए हम Semaphore का यूज करेंगे प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन को बिठाने के लिए। ठीक है, एक चीज और मैं बता देता हूं शॉर्ट में कि वेट और सिग्नल ऑपरेशन क्या करते हैं। वेट क्या करता है, जब एस की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन होती है या ग्रेटर देन जीरो होती है तो ये एक वैल्यू डिक्रीज कर देता है। और सिग्नल ऑपरेशन क्या करता है कि एस की वैल्यू, सिग्नल ऑपरेशन जब हम करते हैं एस पे तो ये क्या करता है, एस की वैल्यू एक इंक्रीज कर देता है। ये मैंने आपको Semaphore में बताया था। वेटिंग में एस की वैल्यू एक, जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू एक डिक्रीज और सिग्नल में इसकी वैल्यू एक इंक्रीज। अब देखो, सपोज करो बार्बर आया, बार्बर क्या करेगा, चेक करता रहेगा कि कस्टमर है या नहीं है। तो पहले ये चेक करेगा वेट कस्टमर, तो हमने कस्टमर की वैल्यू कितनी दे रखी है, जीरो, तो कस्टमर जीरो हो गया। तो वेट कंडीशन कब चलती है, जब इसकी वैल्यू जीरो से ज्यादा होती है, है ना। तो कस्टमर की वैल्यू जब जीरो रहेगी तो वेट जीरो, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। हम भाई हम यहाँ कंडीशन क्या लगाते हैं, जब हम Semaphore लिखते हैं तो यहाँ पे कंडीशन क्या लगाते हैं, एस।
is greater than zero. आपने याद हो, या तो हम ऐसे लिखते थे वाइल लूप लगाते थे और यहाँ पर लिखते थे s is greater than equal to zero और सेमी कॉलन, मतलब जब ये कंडीशन ट्रू होती थी तो ये इनफाइनाइट लूप में चलती रहती थी, है ना। तो वेट कस्टमर की वैल्यू हो गई जीरो, तो ये ऑपरेशन तो चलेगा ही नहीं। क्यों? वेट ऑपरेशन कब चलता है? जब वैल्यू जीरो से ज्यादा हो। तो मतलब जब कस्टमर है ही नहीं तो बार बार क्या होगा, आगे कोई ऑपरेशन करेगा ही नहीं। ठीक, कस्टमर की वैल्यू जीरो है। अब देखिए पहला कस्टमर आया तो वेट को जब कस्टमर आएगा तो वेटिंग की वैल्यू बढ़ेगी और जब बार बार काटेगा बाल तो वेटिंग की वैल्यू एक माइनस होगी। तो इसलिए हमने क्या किया है, इन दोनों में सिंक्रोनाइजेशन बैठाने के लिए एक म्यूटेक्स वेरिएबल का यूज किया है जो म्यूचुअल एक्सक्लूजन है। देखिए कहां से, ये इस लाइन पे वेट म्यूटेक्स, ठीक, वेट करेगा फिर इसको इंक्रीज करेगा और सिग्नल जब करेगा तब ये म्यूटेक्स टोकन को फ्री कर देगा। यहां पर देखिए ये वेट म्यूटेक्स और सिग्नल म्यूटेक्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये एक तरीके से टोकन होल्ड करेगा म्यूटेक्स वेरिएबल के थ्रू। अब देखो इनिशियल म्यूटेक्स क्या है, वन, तो म्यूटेक्स की वैल्यू हो गई यहाँ पे वन है, तो इसका मतलब ये वेट ऑपरेशन चलेगा और वेट ऑपरेशन क्या करता है, एक वैल्यू डिक्रीज, तो म्यूटेक्स अब हो गया जीरो। अब म्यूटेक्स देखो जीरो हो गया, मतलब कस्टमर ने क्या किया, म्यूटेक्स टोकन को होल्ड कर लिया एक तरीके से, अब म्यूटेक्स कर दिया इसने जीरो। अब देखो क्या बार बार म्यूटेक्स को इंक्रीज कर पाएगा? अगर यहाँ पे कस्टमर होगा भी तो म्यूटेक्स की वैल्यू कितनी रहेगी, जीरो। तो वेट म्यूटेक्स पे क्या चलेगा, ये लूप वेट म्यूटेक्स मतलब ये वैल्यू जीरो रहेगी तो क्या क्या रहेगा, कंडीशन फॉल्स रहेगी, तो बार बार जो है वो आगे जा ही नहीं पाएगा क्योंकि कस्टमर ने इस टोकन को होल्ड कर रखा है। तो म्यूटेक्स की वैल्यू हो गई zero. If waiting is less than chair, waiting की वैल्यू कितनी है, जीरो, चेयर कितनी थी, एन, तो ये कंडीशन ट्रू है। अब क्या हुआ, waiting equal to waiting plus one, मतलब एक कस्टमर आ गया तो वेटिंग की वैल्यू एक बढ़ गई, तो जीरो से क्या हो गई, वन। अब क्या किया इसने, सिग्नल कस्टमर, कस्टमर की वैल्यू, कस्टमर Semaphore की वैल्यू क्या थी, जीरो, तो सिग्नल कस्टमर, तो इसने एक वैल्यू, सिग्नल से एक वैल्यू इंक्रीज हो गई तो ये वैल्यू हो गई वन। सिग्नल म्यूटेक्स, अब देखो इसने ये ऑपरेशन परफॉर्म कर लिया ना, वेटिंग को एक इंक्रीज कर दिया, तो अब ये जो म्यूटेक्स इसने जीरो किया था वापस म्यूटेक्स कितने कर दिया इसने, वन। अब मतलब म्यूटेक्स हमारा फ्री हो गया, अब इसको कोई भी यूज कर सकता है, चाहे बार्बर प्रोसेस यूज करे चाहे कस्टमर प्रोसेस यूज करे।
ठीक है, अब देखो दूसरा कस्टमर आया। अब देखना, जब पहला कस्टमर आ गया होगा तो म्यूटेक्स की वैल्यू जीरो होगी, उस टाइम पे दूसरा कस्टमर आएगा भी तो इस प्रोसेस को, इन ऑपरेशंस को होल्ड नहीं कर पाएगा, क्यों? म्यूटेक्स की वैल्यू जीरो थी। कब तक? जब तक म्यूटेक्स फ्री नहीं होगा। अब म्यूटेक्स अगेन कितना हो गया? वन। तो अब जब दूसरी प्रोसेस, अब दूसरी एक तो आ चुकी थी, अब दूसरी वाली आएगी। उसने देखा कि म्यूटेक्स वन है, आगे चला। अब waiting is less than chair, तो वेटिंग कितनी हो चुकी है अब आपकी? वन। तो वेटिंग हो गई अब वन, और चेयर कितनी बची? एन माइनस वन। तो कंडीशन अभी भी ट्रू है। अब उसने क्या किया? Waiting equal to waiting plus one, तो अब वेटिंग कितनी हो गई? टू। पहले एक था, अब दो हो गया, क्योंकि दो कस्टमर आ गए। अब हो गया सिग्नल कस्टमर, कस्टमर की वैल्यू वन थी तो सिग्नल कस्टमर कितना हो गया यहाँ पे? टू, क्योंकि सिग्नल का मतलब है एक वैल्यू इंक्रीज करना। और जैसे ही वैल्यू इंक्रीज हो गई तो इसने क्या किया, जो म्यूटेक्स जिसको ये होल्ड कर रखा था उसको अगेन फ्री कर दिया, तो म्यूटेक्स अगेन कितना हो जाएगा अब? वन। बात समझ में आ रही है? म्यूटेक्स का खेल ये। म्यूटेक्स जब वन होगा तो ये प्रोसेस चलेंगे चलेंगे, है ना। म्यूटेक्स वन होने पे ये पहले इसको जीरो कर देगा तो ये ऑपरेशन चलेंगे। जब ऑपरेशन कंप्लीट कर लेगा तो म्यूटेक्स की वैल्यू अगेन बढ़ा देगा वन, तब फिर कोई दूसरी प्रोसेस म्यूटेक्स को होल्ड कर सकती है। ठीक, अब इधर आ जाओ। अब कस्टमर आ गए भाई, बार्बर ने देखा वेट कस्टमर, तो अब कस्टमर की वैल्यू कितनी थी? दो। तो वेट क्या करेगा? वेट कस्टमर, वेट ऑपरेशन का काम है एक वैल्यू डिक्रीज करना, तो कस्टमर की वैल्यू कितनी कर दी इसने? वन। ठीक, दो थी, एक कर दिया। क्यों? एक कस्टमर को अब ये बाल काटने जा रहा है। अब क्या हुआ? वेट म्यूटेक्स, तो म्यूटेक्स की वैल्यू अगर फ्री होगी, अगर म्यूटेक्स की वैल्यू वन होगी तब तो बार बार आगे बढ़ेगा, ठीक, तो म्यूटेक्स की वैल्यू को जीरो सेट कर देगा। अगर इस इन कहीं बीच में, अगर इनके कहीं बीच में सपोज करो यहाँ पे कस्टमर प्रोसेस रन कर रहा था और म्यूटेक्स की वैल्यू जीरो थी, उस टाइम पे बार बार भी वेटिंग वेरिएबल को ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं कर पाएगा। क्यों? म्यूटेक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या हुई होगी? जीरो। तो जब म्यूटेक्स फ्री होगा जब ही ये काम करेगा। तो म्यूटेक्स ने यहाँ पर भी वेटिंग वेरिएबल को होल्ड कर रखा है और म्यूटेक्स ने इन दो वेरिएबल्स यहाँ पर भी इसको होल्ड कर रखा है। तो कस्टमर की वैल्यू हो गई वन। वेट म्यूटेक्स, म्यूटेक्स अगर वन होगा तो इसने म्यूटेक्स को सेट कर दिया जीरो। अब क्या होगा, ना तो नया कस्टमर आएगा, ना तो नया कस्टमर इसको ऑपरेशन को हैंडल करेगा, मतलब नया कस्टमर भी नहीं आएगा, केवल बार बार ही अपना काम आगे करेगा। अब इसने क्या किया, waiting equal to waiting minus one, waiting कितनी थी? दो, तो अब इसने वेटिंग को एक कम कर दिया।
ठीक, वेटिंग को एक कम करके सिग्नल बार्बर, बार्बर की वैल्यू कितनी थी? जीरो। बार्बर क्या था? आइडल था अभी तक। अब इसने कर दिया बार्बर की वैल्यू वन। सिग्नल से करते ही इसकी वैल्यू कितनी हो गई? वन, मतलब बार्बर अब एक्टिव हो गया है, अब बार्बर बाल काट रहा है। सिग्नल म्यूटेक्स, म्यूटेक्स जो इसने जीरो होल्ड किया था, जो जीरो हो चुकी थी, इसकी वैल्यू अगेन सेट कर दी वन, मतलब म्यूटेक्स को फ्री कर दिया। अब कोई नया कस्टमर आ सकता है, क्यों? म्यूटेक्स वन हो जाएगा तो अब ये प्रोसेस आगे चलेंगी, अब नया कस्टमर आ सकता है तो वेटिंग को अपडेट कर सकता है। तो हमारा <clears throat> इस प्रोसेस के थ्रू टारगेट क्या था कि वेटिंग जो हमारा वेरिएबल है इसकी करेक्ट वैल्यू फाइंड आउट करना। तो म्यूटेक्स वेटिंग या तो एक बार में ये इंक्रीज कर सकता है या वेटिंग एक बार में ये डिक्रीज कर सकता है वाया वेरिएबल कौन सा? म्यूटेक्स। वीटेक म्यूटेक्स पे हमने वेट और सिग्नल यहां लगाया हुआ है, वेट और सिग्नल यहां लगाया हुआ है। तो आपने देखा एक बार में या तो बार बार डिक्रीज करेगा या कस्टमर इंक्रीज करेगा, दोनों एक साथ नहीं चल सकते। ठीक, तो बार्बर ने क्या किया, म्यूटेक्स को फ्री कर दिया और बाल काटने में अपना बिजी हो गया, बाल काटने लगा। ठीक बात, इधर देखिए अब तीसरी प्रोसेस आई, तीसरी प्रोसेस आई तो म्यूटेक्स उसने जीरो किया, वेटिंग कितना हो चुका था अब आपका वन, क्योंकि एक के तो बाल कट रहे हैं, दो कस्टमर आए थे, एक के बाल कटने लगे, एक वेटिंग में है, तो waiting is less than chair N minus one, बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि फिर चेयर एन माइनस वन हो गई, चेयर खाली हो गई, एक एक पहुंच गई कहां पे, जिस पे बाल काट रहा है उस चेयर को तो हम एक्सक्लूड कर देते हैं, मैंने पहले ही बताया था, ये देखो मैंने लिखा था एक्सक्लूड बार्बर चेयर कस्टमर, जिस पे बार्बर बाल काट रहा है उसको एक्सक्लूड करके, है ना। तो one is less than N minus one अभी भी ट्रू है। Waiting equal to waiting plus one, तो वन हो चुकी थी ना वेटिंग, अगेन टू हो जाएगी। सिग्नल कस्टमर, कस्टमर के सिग्नल की वैल्यू कितनी थी? टू। अब ये क्या करेगा भाई कस्टमर, तो सिग्नल कस्टमर, यहां देखो कस्टमर हमने वेट ऑपरेशन कराया था ना, तो एक वैल्यू कम हो चुकी थी, तो अगेन टू हो जाएगी, वन प्लस वन टू। फिर जैसे कस्टमर आएगा, दो तीसरा आएगा ना, तो एक तो बैठ गया उस पे, दो आ गए वेटिंग क्यू में, और म्यूटेक्स को इसने अगेन क्या कर दिया भाई, फ्री कर दिया। ठीक, तो इस तरीके से जो भी हमारे कस्टमर आ रहे हैं वो वेटिंग को तभी इंक्रीज कर पा रहे हैं जब म्यूटेक्स फ्री हो। ठीक, और म्यूटेक्स के थ्रू वेटिंग वेरिएबल को एक बार में या तो कस्टमर होल्ड ऑन कर पा रहा है या बार्बर होल्ड ऑन कर पा रहा है। तो वेटिंग वेरिएबल, वेटिंग जो हमारा एक वेरिएबल है, यही एक शेयर्ड रिसोर्स है जिसको दोनों प्रोसेस जो है वो एग्जीक्यूट कर रही है। तो हमने इस पे म्यूटेक्स, म्यूटेक्स, वेट और सिग्नल, वेट और सिग्नल लगा के इसको प्रॉपर कर दिया कि अब एक टाइम पर एक ही यूज करेगा। अब देखिए बाल कटेंगे कब, <clears throat> सिग्नल म्यूटेक्स, तो यहाँ पे तो म्यूटेक्स फ्री हो गया, म्यूटेक्स यहाँ लॉक हो रहा है, यहाँ फ्री हो रहा है। अब वेट बार्बर, वेट बार्बर का मतलब बार्बर यहाँ पे कितना हो चुका था, वन एक्टिव था, और वेट बार्बर का मतलब बार्बर की वैल्यू कर दी जीरो। इसका मतलब है कि जो प्रोसेस आएगी उसने बार्बर को ऑक्यूपाई कर रखा है, उसने बार्बर को ऑक्यूपाई कर रखा है। भाई बार्बर की वैल्यू जीरो ये दिखाती है या तो बार्बर सो रहा है या बार्बर ऑक्यूपाई कर रखा है, है ना। और गेट हेयर कट, फिर वो अपने बाल काटेगा। मतलब अब कोई दूसरा कस्टमर अगर आएगा तो बार्बर को ऑक्यूपाई नहीं कर पाएगा जब तक कि इसके बाल नहीं कटेंगे, है ना। तो इस तरीके से ये प्रोसेस चलती रहती है। मैं एक बार रिपीट करता हूं, कस्टमर आएगा, म्यूटेक्स की वैल्यू जीरो करेगा, कंडीशन चेक करेगा, वेटिंग की वैल्यू एक इंक्रीज करेगा और सिग्नल जो सिग्नल करेगा, जो कस्टमर वेरिएबल था Semaphore का, उसकी वैल्यू एक इंक्रीज कर देगा और म्यूटेक्स को फ्री कर देगा। ठीक, म्यूटेक्स को फ्री करने के बाद इनिशियल प्रोसेस में बार्बर को ऑक्यूपाई करेगा, बार्बर की वैल्यू जो जीरो थी उसको अगर ऑक्यूपाइड है तो उस, उसकी वैल्यू क्या करेगा, जीरो कर देगा। अब देखना, अगर बार्बर पहले ही जीरो होगा, है ना, तो फिर ये ऑपरेशन चलेगा ही नहीं। कौन सा, ये वाला, ये ऑपरेशन चलेगा ही नहीं। क्यों, बार्बर की वैल्यू जीरो होगी तो वेट कंडीशन कब चलती है, जब ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो, तो ये ऑपरेशन चलेगा ही नहीं, तो ये यही इनफाइनाइट लूप में चलता रहेगा। कब तक, इधर जब आएगा, इधर आने पे क्या होगा, बार्बर देखेगा कस्टमर है, यस, वन हो जाएगी इसकी वैल्यू, म्यूटेक्स को लॉक करेगा, ठीक, म्यूटेक्स की वैल्यू एक जीरो करेगा, वेटिंग की वैल्यू को एक माइनस करेगा, वन हो गया, और सिग्नल बार्बर अपनी वैल्यू क्या कर देगा, वन। तो जैसे ही ये वैल्यू अपनी वन करेगा, ध्यान समझना ये चीज यहां से लिंक है इस वाले से, जब बार्बर अपनी वैल्यू को एक इंक्रीज करेगा, एक्टिव मोड में लाएगा, उसी टाइम पे कस्टमर क्या होगा, बार्बर प्रोसेस को देखती रहेगी, तो जो प्रोसेस यहां पर होगी वैसे ही जैसे ही इसको वन मिलेगा ये इमीडिएट उसकी वैल्यू जीरो कर देगा, मतलब बार्बर को ऑक्यूपाई कर लेगा और आगे आ जाएगा गेट हेयर कट, वो प्रोसेस, वो कस्टमर बाल कटवाने लगेगा। ठीक, और ये क्या करेगा, म्यूटेक्स को यहां से फ्री करेगा क्योंकि इसने होल्ड कर रखा था, और फिर इसके बाल काटने लगेगा किसके, जिसने यहां पे गेट हेयर कट कॉल किया था।
ठीक, तो इस तरीके से कस्टमर और बार्बर आपके बाल काटते रहेंगे via mutex variable, waiting variable को होल्ड करेंगे और यहाँ वेट बार्बर से क्या करेगा कि बार्बर को ऑक्यूपाई कर लेगा और बार्बर यहाँ से जैसे ही अपने आप को वन करेगा कि हाँ भाई मैं फ्री हूँ या मैं एक्टिव हूँ, तुरंत ये इसको होल्ड कर लेगा। अब ये कंडीशन देख लो जो ये कोड मैंने लिखा है, अगर वेटिंग चेयर, वेटिंग की वैल्यू चेयर से कम नहीं होगी, मतलब सारी चेयर फुल हो जाएगी, एन वेटिंग की वैल्यू भी एन होगी और चेयर भी एन है, तो क्या लिखा है, एल्स सिग्नल म्यूटेक्स, जो इसने म्यूटेक्स होल्ड किया था, म्यूटेक्स की वैल्यू जो इसने जीरो की थी वो वन कर देगा बिना किसी काम को किए हुए, मतलब इसमें से कोई भी ऑपरेशन वो परफॉर्म नहीं करेगा, जो इसने यहाँ पे म्यूटेक्स को वेट किया था उसको ही सिग्नल कर देगा, मतलब जो यहाँ से वेरिएबल लॉक किया था उसी वेरिएबल को यहाँ से ये फ्री कर देगा बिना कोई ऑपरेशन ये परफॉर्म किए। तो इस तरीके से आपकी ये कस्टमर बार्बर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक, इस तरीके से ये शेयर्ड वेरिएबल जो वेटिंग वाला है ये मैनेज किया जाता है। ठीक, आप देख लीजिए एक बार, ये पूरा एल्गो मैंने लिखा हुआ था। ठीक, अगर कहीं कोई डाउट आती है तो आप कमेंट सेक्शन में डालिएगा, ध्यान से इसको समझिएगा। ठीक, कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में डालिए। Okay, thank you.